So welcome back to another video. तो आज के वीडियो में हम देखेंगे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हम लोग कैसे यूटिलाइज करेंगे। एज अ टॉपर मैंने कौन सी जो ट्रिक है, कौन सी जो STRATEGY है वो यूज़ की थी और बहुत सारे टॉपर यही STRATEGY है वो यूज़ करते हैं। आप ये कौन सी भी एग्जाम के लिए यूज़ कर सकते हो, चाहे वो एई की एग्जाम हो, जेई की एग्जाम हो या फिर कोई भी competitive exam हो, आप कोई भी ब्रांच से हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो एक क्वेश्चन से हम लोग मिनिमम 20 से 25 क्वेश्चन से वो इजीली बना सकते हैं या फिर मैक्सिमम आप 50-60 क्वेश्चंस भी इजीली बना सकते हैं। तो चलिए जो ट्रिक कौन सी है वो देखते हैं और स्टार्ट करते हैं फिर आज का वीडियो। तो यहाँ पे मैंने mahagenco का 2016 paper में से एक क्वेश्चन है वो लिया है, इलेक्ट्रिकल का क्वेश्चन है, लेकिन आप ये जो STRATEGY है वो कौन सी भी ब्रांच के लिए, कौन सी भी सब्जेक्ट के लिए आप सेम STRATEGY है वो यूज़ कर देना, आपको बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा। तो इलेक्ट्रिकल का ये पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का एक क्वेश्चन है जहाँ पे दो लिस्ट दिया है और यहाँ पे आपको मैच करना है सिर्फ कौन सा लिस्ट का कौन सा करेक्ट आंसर रहेगा उसके अकॉर्डिंग। तो ये इसका आंसर फाइंड आउट करने के बाद, सपोज मैंने इसका आंसर फाइंड आउट कर दिया, इसके बाद मैं ये क्वेश्चन डायरेक्टली स्किप नहीं करूँगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे डायरेक्टली जंप नहीं करूँगा, उसके पहले मैं ये क्वेश्चन से मैक्सिमम जो चीज़ें हैं वो एक्सट्रैक्ट करने की कोशिश करूँगा। तो सबसे पहले हम लोग आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लिस्ट में टोटल 8 एलिमेंट्स है, यानी कि यहाँ पे टोटल 4 है और राइट साइड पे टोटल 4 डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स है। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले ये कीवर्ड है वो एक एक करके पिक करूँगा और गूगल पे जाके मैं डायरेक्टली पेस्ट करूँगा। ठीक है, गूगल पे आके यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया स्नबर सर्किट। ओके, स्नबर मैंने वहाँ से कीवर्ड उठाया, स्नबर सर्किट मुझे पता है, उसके सामने मैंने आगे सिर्फ एमसीक्यू ये कीवर्ड है वो ऐड कर दिया और मैंने क्लिक कर दिया। तो सबसे पहले यहाँ पे फेमस एक वेबसाइट आ गई, सभी को पता है competitive exam के लिए टेस्टबुक डॉट कॉम। तो यहाँ पे ये वेबसाइट आ गई, तो जैसे मैं यहाँ पे वो फर्स्ट ऑफ ऑल जो फर्स्ट लिंक है वहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा। फर्स्ट लिंक पे क्लिक करने के बाद हमें पता ही है यहाँ पे हम लोगों को एमसीक्यूज है वो मिलते हैं। ये एडिशनल एमसीक्यू जो हम लोगों ने जो मेन एमसीक्यू है उसी से कंटिन्यूएशन में हम लोगों ने ये जो एमसीक्यूज है वो हम लोगों को सॉल्व करना है। तो स्नबर सर्किट से अगर डायरेक्टली एमसीक्यू पूछा तो आप वहाँ से इजीली सॉल्व कर सकते हो। लेकिन सिर्फ मैं ये एमसीक्यू में ही इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मुझे एमसीक्यू मिल गया, अच्छी बात है, इसका आंसर भी इन्होंने दिया है, वेल एंड गुड, लेकिन मैं सिर्फ यहीं पे संतुष्ट नहीं होऊंगा। मेरा इसमें मेन एम क्या रहेगा कि इसके पीछे का और पीछे का जो कंसेप्ट है वो मैं ग्रास्प करने की कोशिश करूँगा। तो आप जैसे ही ये पेज पे लैंड करोगे आपको आंसर पता चलेगा, लेकिन इसके पीछे का की कंसेप्ट के लिए आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे। जैसे आप नीचे आ जाओगे आपको यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे इन्होंने कंसेप्ट है वो लिखा है इन डिटेल में। तो आप एक बार पढ़ोगे, आपके नोट्स में यहाँ से कुछ अगर की पॉइंट्स आपके नोट्स में मिसिंग है तो आप वो नोट्स में अपडेट करोगे और ये हर बार ऐसे ही आप कंटिन्यूसली करते जाओगे।
एमसीक्यू लिया, वहाँ पे मैंने गूगल पे जाके उसका एम सी, उस वो कीवर्ड में से कुछ एमसीक्यू है वो सर्च किए, मुझे उसका आंसर भी मिल गया, लेकिन उसके नीचे का जो इन डिटेल नोट्स है, फिर उसके पीछे का जो कंसेप्ट है, उसमें से जो की पॉइंट्स है जो शायद आने वाले एग्जाम में हमें बहुत बेनिफिशियल हो सकते हैं, वो मैं अपने नोट्स में जाके अपडेट करूंगा और हर एक बार मैं ऐसा ही इसको यूटिलाइज करूंगा। ठीक है, तो ये हो गया फर्स्ट लिंक का। यहाँ पे आपको टोटल फर्स्ट लिंक में ही टोटल, टोटल 15 क्वेश्चंस आपको इजीली मिल जाएंगे सिर्फ स्नबर सर्किट के लिए। डिफरेंट डिफरेंट कीवर्ड्स के लिए आपको शायद कम ज़्यादा जो क्वेश्चंस है वो मिल सकते हैं, कभी कभी आपको 3-4 क्वेश्चन भी मिल सकते हैं, लेकिन हम लोग वैसे ही कंटिन्यूसली उसको सॉल्व करते जाएंगे। तो देखो स्नबर सर्किट में टोटल मुझे यहाँ पे 15 क्वेश्चन मिल गए इन डिटेल में, इन डिटेल कंसेप्ट के साथ, और वो मैं नोट्स में हमेशा अपडेट करते जाऊंगा। कुछ कुछ क्वेश्चन है वो आपको रिपीटेड भी मिलेंगे, लेकिन जो नए कंसेप्ट है या फिर जो नए क्वेश्चन है वो मैं ज़रूर से उसका मैक्सिमम यूटिलाइज करने की कोशिश करूंगा। उसके बाद हम लोग वापस से जो अपना मेन गूगल पे आएंगे। फर्स्ट लिंक कंप्लीट होने के बाद हम लोग सेकेंड लिंक पे भी आ जाएंगे। ऐसे नहीं कि फर्स्ट लिंक पे ही छोड़ दिया, सेकेंड लिंक पे भी आ जाएंगे। सेकेंड लिंक पे हम लोग को क्या मिलेगा, जैसे ही सेकेंड लिंक पे हम लोग आ जाएंगे यहाँ पे हमें मिलेगा, देखो ये previous year question as it is यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है। तो R S M S S B J E के एग्जाम में 2020 में स्नबर सर्किट से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे हम लोगों को एडिशनल समझ सकते हैं कि रिसेंट ट्रेंड क्या है या फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो कैसे पूछे जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन मिलने के बाद भी मैं यहाँ पे चेक करूँगा, जो ऑप्शन है नीचे वाले जो ऑप्शन है उसमें मैं टिक करूँगा। ट्रिगरिंग के बारे में मुझे पता है क्या? हाँ, ट्रिगरिंग के बारे में मुझे पता है, उसका सारे आइडिया मुझे है। अगर नहीं पता है तो मैं एस सी आर ट्रिगरिंग ये कीवर्ड उठाऊंगा, जाके वहाँ पे पेस्ट करूँगा गूगल पे अगेन, और ट्रिगरिंग से रिलेटेड मैं सारे ट्रिगरिंग के जो मेथड्स है वो मैं सर्च करूँगा, उससे रिलेटेड क्या क्या एम सी क्यूज़ मुझे पूछे गए थे वो मैं वहाँ पे जाके सर्च करूँगा, उसको अटेम्प्ट करूँगा, वापस से ये क्वेश्चन पे आ जाऊँगा और वापस से अपने प्रीवियस क्वेश्चन पे आ जाऊँगा। ओके, तो आपको ऐसा कंप्लीट एक फ्लो में आपको जाना पड़ेगा, एक चेन रिएक्शन जैसा है। आप एक क्वेश्चन से दूसरे क्वेश्चन पे जाओगे, उसके टॉपिक्स पढ़ोगे, उससे आप थर्ड क्वेश्चन पे या फिर थर्ड टॉपिक पे जाओगे, उससे रिलेटेड आप क्वेश्चन है वो पढ़ते जाओगे, तो आपको ये सारी चीज़ें हैं वो एक दूसरे से इंटरलिंक है वो ईजिली हो जाएगी और आपको एग्जाम में वो बहुत रिकॉल करने में काम में आ जाएगा। तो ये दो एमसीक्यू होने के बाद अगर आपको लग रहा है कि हाँ सफिशिएंट नॉलेज हम लोगों को मिल गया है, तो मैं यहाँ से ही बैक करूँगा, अपने मेन ओरिजिनल क्वेश्चन पे आ जाऊँगा, या फिर अगर आप चाहिए तो ये आप ये थर्ड साइड पे भी जा सकते हो, इलेक्ट्रिकल फॉर यू, इलेक्ट्रिकल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक वेबसाइट है, बहुत अच्छी है, उन्होंने क्लियर और बहुत ईजीएस्ट वे में आपको कंसेप्ट है वो दिया है। यहाँ पे आपके एमसीक्यूज़ भी है। हम लोगों ने एक इंटरव्यू लिया था चेतन के साथ साथ, जिसने चार गवर्नमेंट टोटल एग्जाम क्रैक किया अलॉन्ग विद द जॉब. उसने भी पर्सनली यही सजेस्ट किया था कि वो electrical for you dot com के जो एम सी क्यूज़ है वो यूज़ करता था जब भी उसको जॉब में फ्री टाइम मिलता था। तो आप भी अगर आपने वो इंटरव्यू नहीं देखा है तो वो इंटरव्यू जाके आप ज़रूर से चेकआउट कर सकते हो चैनल पे।
आपको बहुत उससे कुछ ना कुछ तो सीखने को ज़रूर से मिलेगा। तो आप ये भी एक बार वेबसाइट है वो ज़रूर से चेकआउट करना, इलेक्ट्रिकल के लिए बहुत बढ़िया वेबसाइट है। जो फर्स्ट टाइम ये वेबसाइट देखेंगे उसके लिए मैं इंटरफेस दिखा रहा हूँ यहाँ पे क्या क्या होगा। तो एमसीक्यू आपको मिलेगा, चार ऑप्शन यहाँ पे टिक करने के लिए मिलेंगे। अगर आपको कुछ हिंट चाहिए तो भी ये यहाँ पे प्रोवाइड कर सकते हैं, आप इजीली आंसर तक पहुँच सकते हो। हिंट भी आप यहाँ से ज़रूर से चेकआउट करना, फिर आप इजीली उसको लिंक कर सकते हो आने वाले सेशन। यहाँ पे अगर आपने करेक्ट आंसर कर दिया तो आपका डायरेक्टली ग्रीन है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। Which of the following is use as a heat sink. Okay, तो हीट सिंक से रिलेटेड आपको करेक्ट आंसर आपने दिया तो ये डायरेक्टली ग्रीन कलर में यहाँ पे आपका चेंज हो जाएगा। अगर आपने गलत आंसर कर दिया तो यहाँ पे ये आपका रेड है वो आपको मार्क करके दिखाएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, materials use in the heat sink should have. तो ये तीनों प्रॉपर्टीज है वो करेक्ट है, तो इसलिए यहाँ पे ऑल ऑफ these ये आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी ये क्वेश्चन मुझे मिला एमसीक्यू, मतलब वही मैं स्नबर सर्किट से रिलेटेड ही मैंने सर्च किया था, लेकिन उसके साथ साथ मुझे अभी हीट सिंक से रिलेटेड भी यहाँ पे मुझे है वो क्वेश्चन है वो मिल गए हैं। तो मैं हीट सिंक से भी जाके एमसीक्यूज है वो सर्च कर सकता हूँ। तो अगर आप अपने ओरिजिनल क्वेश्चन पे आके देखोगे तो यहाँ पे नेक्स्ट जो पॉइंट था वो हीट सिंक ही था। ओके, तो जैसे हम लोगों ने स्नबर सर्किट ढूंढ रहा था उसी के साथ साथ हमें हीट सिंक के भी क्वेश्चन है वो इलेक्ट्रिकल फॉर यू पे ही डायरेक्टली मिल गए। ठीक है, तो अगर आपको एडिशनल चाहिए तो आप सर्च कर सकते हो या फिर वापस आप अपने ओरिजिनल क्वेश्चन पे आ सकते हो। तो अभी तक यहाँ पे ही आपके टोटल 15 से 20 क्वेश्चन है वो ईजिली है वो कंप्लीट हो गए सिर्फ एक क्वेश्चन के हेल्प से। अभी भी बहुत, सिर्फ हम लोगों ने अभी एक या दो कीवर्ड है वही सर्च किए हैं, बाकी के भी कीवर्ड है वो आप ऐसे ही सर्च कर सकते हो। तो अभी मैं क्या कर सकता हूँ, अभी लिस्ट वन में से एक मैं पिक कर लूँगा कीवर्ड, जैसे जंक्शन टेम्परेचर लिमिट। तो जंक्शन टेम्परेचर लिमिट है वो मैं जाके गूगल पे सर्च करूंगा। गूगल पे यहाँ पे सर्च करने के बाद मुझे मिलेगा junction temperature limit, keyword as it is उठाऊंगा, सिर्फ आगे मैं एमसीक्यू यहाँ पे है वो पेस्ट कर दूंगा। तो ये जैसे ही फर्स्ट लिंक आ गया टेक्स्ट बुक का, बहुत अच्छा है। जैसे मैं फर्स्ट लिंक पे क्लिक करूंगा यहाँ पे मुझे हीटिंग से रिलेटेड कुछ ना कुछ ये जो क्वेश्चंस है वो यहाँ पे पूछे गए हैं थायरिस्टर से रिलेटेड। तो ये क्वेश्चन आपको शायद एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, यानी यहाँ पे कंसेप्ट भी यहाँ पे आपको बताया है। थायरि थायरिस्टर का जो जंक्शन टेम्परेचर है उसका भी कुछ ना कुछ लिमिट होता है, उससे भी डायरेक्टली आपको न्यूमेरिकल आपको क्वेश्चन है वो पूछे जा सकते हैं। तो आपको सिर्फ थियोरेटिकल क्वेश्चंस भी नहीं पढ़ रहे, एई के लिए एग्जाम अगर आप प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको न्यूमेरिकल भी कुछ ना कुछ जो एमसीक्यू जो आ सकते हैं वो भी आपको प्रिपेयर करना है। तो ऐसे भी कुछ टाइप के न्यूमेरिकल है वो ज़रूर से प्रैक्टिस कर देना। तो फर्स्ट लिंक के बाद मैं सेकंड लिंक पे आ जाऊँगा वापस। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जंक्शन टेम्परेचर लिमिट ही रखा है, लेकिन यहाँ पे जो सेकंड लिंक है वो थर्मोकपल से रिलेटेड है। थर्मोकपल भी बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत अभी रिसेंटली क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिसेंट आने वाले एग्जाम में, जेई के लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैं यहाँ पे आ जाऊंगा तो थर्मोकपल वर्क्स ऑन, तो यहाँ पे थर्मोकपल से रिलेटेड देखो हम लोगों ने चालू कहाँ से किया था, एससीआर से चालू किया था, एससीआर प्रोटेक्शन से, फिर हम लोग गए स्नबर सर्किट पे, फिर उसी से हम लोग आगे चले गए हीट सिंक पे, फिर हम लोगों ने जंक्शन टेम्परेचर लिमिट के जो न्यूमेरिकल पूछे जाते थे वो भी हम लोगों ने सॉल्व किए। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करके आए, अभी हम लोगों को मिला यहाँ पे थर्मोकपल।
जिन लोगों ने MAHATRANSCO का एग्जाम दिया था, डायरेक्टली क्वेश्चन आपको पूछा गया था पेल्टियर इफेक्ट सीबेक इफेक्ट से रिलेटेड। तो अभी मुझे थर्मोकपल वर्क्स ऑन, तो मुझे यहाँ पे आंसर तो मिल गया कि सीबेक इफेक्ट पे ये वर्क करेगा, लेकिन सिर्फ मैं इसी पे रुक जाऊंगा क्या? नहीं। अभी मैं क्या करूँगा, मुझे नए वर्ड्स मिले यहाँ पे पेल्टियर इफेक्ट, गुड, तो मैं पेल्टियर इफेक्ट यहाँ पे जाके सर्च करूँगा, उसका कंसेप्ट क्या है वो मैं पढ़ूंगा, केल्विन इफेक्ट क्या होता है, थॉम्सन इफेक्ट क्या होता है, सीबेक इफेक्ट क्या होता है। आपने देखा होगा डायरेक्टली आपको डेफिनेशन है वो पूछा गया था MAHATRANSCO के एग्जाम में, तो शायद आने वाले एग्जाम में भी आपको ये बहुत ही बेनिफिशियल होगा। तो जैसे ही मुझे ये क्वेश्चन मिला थर्मोकपल वर्क्स ऑन, तो मैं चारों ये जो कंसेप्ट है जाके पढ़ूंगा, उससे अगर कुछ एमसीक्यू मिला तो मैं सॉल्व करूंगा, उसका जो डेफिनेशन है वो अपने नोट्स में आके मैं अपडेट कर दूंगा, और इससे मेरा एडिशनल ये जो चार, इससे अगर इंडिविजुअल एमसीक्यू भी पूछा तो भी मेरा आने वाले क्वेश्चन, आने वाले एग्जाम में इजीली मैं उसको टैकल कर सकता हूँ। थर्मोकपल से नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे उन्होंने पूछा गया था कि temperature of steam at around 540 degree Celsius can be measured by. तो यहाँ पे मेजरमेंट की आपको मीटर दिया है, thermometer, radiation pyrometer, thermopile and thermocouple. तो आंसर तो मुझे मिल गया थर्मोकपल, लेकिन मैं यहाँ पे अगेन इंटरेस्टेड रहूँगा थर्मोमीटर से रिलेटेड। पायरोमीटर क्या होता है, पायरोमीटर शायद नए स्टूडेंट्स के लिए नया टर्म रहेगा। पायरोमीटर से हम लोग कितने टेम्परेचर तक उसको मेजर कर सकते हैं या फिर उसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है। अगेन पायरोमीटर कौन से प्रिंसिपल पे वर्क करता है, थर्मोपाइल क्या होता है, थर्मोकपल क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं अगेन से जाके सर्च करूंगा और अपने नोट्स में अपडेट करूंगा। तो देखो एक क्वेश्चन से आप कितने मल्टीपल टॉपिक को इजीली टच कर सकते हो, तो यही STRATEGY होती है। और कैसे हम लोग जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो एक दूसरे के साथ कैसे लिंक कर सकते हैं, यही उसका एक फंडामेंटल होता है। ऐसा नहीं कि हम लोगों ने हज़ार या फिर दो हज़ार एम सी क्यू सॉल्व कर दिया और अपने माइंड में फिट कर लिया तो ही हमारा एग्जाम है वो क्रैक हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है। आपको एक सिस्टमेटिक और एक स्मार्ट वे में आपको एक अप्रोच करना पड़ेगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जैसे मैं बोलता हूँ कि आप प्रीवियस ईयर SSC JE के या फिर TRANSCO GENCO exam के अगर आपने AE के लिए, जैसे मैं अगर कहूँगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको यूटिलाइज करना है, मैं स्टूडेंट्स को बताता हूँ, लेकिन वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कैसे यूटिलाइज करना है तो इस वे में आपको यूटिलाइज करना है। यानी कि एक एमसीक्यू अगर आपको मिला, आप उससे 50 से 60 क्वेश्चन है वो इजीली जनरेट कर सकते हो। जैसे अगर अभी आपको मैंने एग्जाम्पल दिया, एक क्वेश्चन लिया और मिनिमम 50 से 60 क्वेश्चन हम लोगों ने इजीली है वो सॉल्व कर लिया। ओके, मैं सारे क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आपको एक मेथड बता रहा हूँ कि आप कौन से वे में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को यूटिलाइज कर सकते हो। ओके, तो उसी क्वेश्चन का इन डिटेल सॉल्यूशन में ये देखो, यहाँ पे उन्होंने दिया है थर्मोकपल क्या होता है, पायरोमीटर क्या होता है, थर्मोमीटर क्या होता है। तो ये जो इंपॉर्टेंट है ये देखो यहाँ पे उसका टेम्परेचर रेंज भी दिया है, measuring temperature range from minus two hundred degree Celsius to two thousand degree Celsius thermocouple is use. तो ये जो कीवर्ड्स होते हैं या फिर जो की पॉइंट्स होते हैं ये इससे डायरेक्टली एमसीक्यू है वो जनरेट हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको सेम मिलेंगे, लेकिन आपका अगर पढ़ने का अगर आपने मेथड है वो अच्छा बनाया तो आप कौन सा भी जो एमसीक्यू आएगा वो इजीली सॉल्व कर सकते हो। तो ऐसे ही अगर आप वापस अपने ओरिजिनल क्वेश्चन पे आ जाओगे तो सीरीज रिएक्टर यहाँ पे वर्ड है वो आपको मिल जाएगा। मैं वापस गूगल पे जाके सीरीज रिएक्टर एमसीक्यू यहाँ पे सर्च करूँगा, उससे रिलेटेड जो कोई भी मेरा एमसीक्यूज है वो मैं सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। ये देखो यहाँ पे मैंने बहुत सारे आपको एग्जाम्पल, एक ही क्वेश्चन का एग्जाम्पल लेके यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट एमसीक्यूज कैसे जनरेट होते हैं वो बताने की कोशिश की। अभी सीरीज रिएक्टर से रिलेटेड डायरेक्टली क्वेश्चन है वो वाइजैग एमटी के इलेक्ट्रिकल एग्जाम में पूछा गया था ईयर 2015 में। तो यही एमसीक्यू है वो आपको घुमा फिरा के एग्जाम में पूछे जाते हैं। हर बार ऐसा नहीं होता है कि सेम आपको एमसीक्यू उठा के मिलेगा या फिर कोई पूरा स्क्रैच से नया वो फ्रेम करके बनाते हैं, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन नया नहीं होता है, सिर्फ आपको वो घुमा फिरा के आपके एग्जाम में वो पूछा जाता है। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर देना। अपकमिंग नए नए स्ट्रेटेजीज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको कुछ भी डाउट है, इसमें से कुछ भी नहीं समझा है तो आप मुझे नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर टेलीग्राम का हमारा एक ग्रुप है, हम लोगों ने वहाँ पे बनाया है, एक कम्युनिटी बिल्ड किया है, वहाँ पे आप अपने एमसीक्यूज, आपके कुछ डाउट है वो शेयर कर सकते हो, या फिर मुझे टेलीग्राम पे भी पर्सनली मैसेज कर सकते हो अगर आपको कुछ भी डाउट है तो। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ।